नमस्कार AES एक जानलेवा बीमारी जिसका नाम जेहन में आते ही एक खौपनाख समझर हमारे सामने उभराता है आज बिहार ही नहीं उत्तर बिहार विशेश का मुजफर पूर इसका केंदर बना हुआ है और प्रति वर्स यहां बरी संख्या में बच्चे इसका सिकार हो रहे हैं और इससे उनकी मिर्टु हो रही है आखिर क्या कारण है कि यह मुझफर पूर यह उत्तर बिहार का केंदर और इस बीमारी पर रोक थाम नहीं हो पा रहा है आज इस तमाम पहलूओं पर विस्टार से जानकारी देने के लिए हमारे साथ हैं होमियोपैथी के विक्या चिकिस्तक मुहमद डाक्टर कमर आलम साहब तो डाक्टर साहब आपका स्वागत है सबसे पहले आज जो AES है इसके बारे में लोग को कई परकार का भ्रम है कि आखिरे है क्या तो हम चाहेंगे कि सबसे पहले आप हमारे दर्सकों को यह बताए कि यह AES है क्या और इसके लक्षन क्या है सबसे पहले तो मैं दो दर्शन का शुक्रिया आदा करूंगा जिन्होंने मुझे बुलाया और यह बहुत ही अच्छे प्रोग्राम में बुलाया जो कि बहुत ही अहम बीमारी है जिस पर हमें तथकिरा करना है चर्चा करनी है सबसे पहले तो चुक्छे बाते होमियोपैट से रिलेटेड है इसलिए सबसे पहले मैं होमियोपैत के बारे बता दो कि होमियोपैत एक पुरानी पद्धती है तरीके इलाज बहुत सारे है इलोपैत भी है, होमियोपैत भी है, आयरवेद भी है, यूनानी भी है लेकिन हमारी जो होमियोपैत चिकिसा पद्धती है यह भी बहुत परानी पद्धती है और इसमें हम लोग symptom similarity लेते हैं और यह depend करता हमारे nature's law of cure के उपर nature's law of cure क्या है कि weaker dynamic power is permanently extinguished by stronger one यह both are similar in manifestation and different in kind एक ही तरह की दो चीजें अगर है एक अगर मजबूत है दूसरी कमजोर है तो जो मजबूत चीजें हैं वो week को दबा देती है ठीक उसी तरह से nature's law पर ही हमारी हमें पायता अधारित है अब रही बात यह बहुत ही अच्छा सवाल है कि AES क्या है AES का मतलब होता है acute incephalitis syndrome acute incephalitis incephalitis के माने होता है brain के जहाँ टीस लगा होगा उसका मतलब ही होता inflammation जैसे meningitis, dermatitis, appendicitis जहाँ टीस लगा इट विंस की inflammation यह जो acute incephalitis incephalitis brain को कहते है और incephalitis का मतलब ही होता है कि दिमाग के अंदर सूजन का जाना बीमारी यह brain के अंदर सूजन का जाना तो अब जब सूजन होगा तो उससे कई symptom अपियर होते हैं इस में आम तोर से हम लोग देखते हैं कि यह जो बीमारी होती है इसके कई cause है एक तो बैक्टरियल है दूसरा वाइरल है आम तोर से वाइरल में कई वाइरस होते हैं जैसे हर्पिस सिंपलेक्स है टोगा वाइरस है अर्बो वाइरस है यह causative organism है causative organism का मतलब यह होता है कि यह वाइरस उस बीमारी को पैदा करते है और जहां तक इसके लक्षन की बात है यह तो causative organism हुआ कैसे यह बीमारी पैदा होती है यह जो बीमारी पैदा हुई है तो उस वाइरस से हुई लेकिन इस वाइरस को लाता कौन है इस वाइरस को लाता है यह हमारे mosquito यानि मच्छर यह मच्छर खास तोर से यह बीमारी जो है इसको summer season disease भी कहते है यानि गर्मी की बीमारी इसलिए कि आम तोर से यह जो बीमारी है यह किसी खास मौसमें जैसे गर्मी में ही यह पाया जाता है दूसरे यह सवाल यह था कि यह मजफर पूर में ही क्यों है उसकी वज़े यह है कि सबसे जादे डेम्प नमी जहां गर्मी हो नमी हो माइस्चर हो हीमिडीटी हो उन जगों पर बहुत सारी बीमारी जो है वो पनपती है एक चीज़ बीच में मैं बतला दू कि बहुत ऐसी बीमारी है जिसका तालुक हमारे मौसम से है कुछ बिमारिया ऐसी होती है जो जाड़े में होती है कुछ बिमारिया ऐसी है जो बरसात में होती है जैसे डारिया है कॉल रहा है आम तोर से ये वारिल है ये भी देखता हूँ कि बरसात में बहुत जादे स्प्रेड करता है गर्मी के दिनों में जैसे आम तोर से आप देखते हैं कि सनी स्टॉक लग गया या उसी तरह से अब ये जो मैंने अभी कॉज़र्टिव और्गनिस्म के बारे बतलाया ये जो बीमारिया है ये खास तोर से गर्मीयों में पाई जाती है गर्मी में होती है उसकी वज़े ये है कि बहुत जादे गर्मी होती है साथी साथ नमी होती है इसमें बैक्टियल गरॉथ वाइरल गरॉथ बहुत जादे होते हैं इसके कॉज़र्टिव और्गनिस्म जो हम लोग देखते हैं जैसे मच्छर वह रहा है तो ये जो है उसको कैर ट्रेसी बहुत जाद है, यहनी तालीम की कमी, जिसको हम लोग कहें कि जानकारी की कमी, जानकारी के आभाव में, दूसरी चीज़ जी अग्यानता है, जिसको कहा जाए, तो यह एक वज़े होती है, जिसकी वज़े से हमारे मुजफरपूर में, यह बीमारियां जादे है, और यह फैबरेबल कंडिशन मुजफरपूर में मिलता है उसको, उसके लिए समझा जाएं कि भोज है, मुजफरपूर जो है, उस बैक्टरिया और वाइरस को ग्रॉथ लेने के लिए, उसका फैबरेबल इन्वाइरमेंट है मुजफरपूर, इसलिए यहाँ जादे यह 1973 में पच्छमी मंगाल में, लेकिन अभी कई सालों से, कई सालों से अपना बिहार, उत्तर परदेश, यह असम, यह सब काफी एफेक्टर रहे, कुछी दिनों पहले उत्तर परदेश में भी बहुत जादे एस्परेट कर गया था, अभी कई सालों से अपने मुजफरपूर म सेक्ड़ों बच्चे, पिछले साल भी सेक्ड़ों बच्चे इससे मर गए थे, अब इसके यह देखे कि कैसे हम पहचानेंगे कि यह जो बखार है, यह एक्यूट इंसेफलाइटी सी है, यह तो याद रखेंगे, कि यह जो बीमारी है, इसका दूसरा नाम लोग चमकी बखा बखार देहातों में या ऐसे भी जनरल लगवेज में चमकी बखार कहा जाता है, उसकी वज़े यह है कि इसमें जी चुके जब ब्रेन में इंसेफलाइटी ब्रेन इंफलेम करेगा, दिमाग में सूचा ना आएगा, तो बच्चे क्या करते हैं, कन्वल्जन में जाते हैं, क अब यह जब दिमाग पर पढ़ेगा तो उसकी वज़े से बच्चे जो है, उसके अंदर कन्वल्जन के साथ साथ क्या होता है, कि हाथ पर अकड़ जाते है, बच्चे के अंदर नौसिया वोमिटिक टेंडनसी होती है, उल्टी मतली वाली केफियत होती है, साथ ही साथ इसक के माने किसी चीज़ का जादे होना, जैसा हाइपर गलेसीमिया, शुगर का बहुत जादे बढ़ जाना, एक होता हाइपो गलेसीमिया, तो यह हाइपो गलेसीमिया हो जाता है, हाइपो गलेसीमिया का बतलब कि बच्चों के अंदर शुगर की कमी होने लगती है, जब शु चैनी होती है इसके अंदर और एक चीज़ और बेबतला दू इस बीच में कि ये जो बीमारी होती है जेरली छोटे बच्चे को छोटे बच्चे का मतलब यह है कि पंदरा साल से कम उमर जेरली देखा गया है कि 11 साल से कम उमर के जो बच्चे हैं वो more affected होते हैं और जादे तर देखता हूं कि वो जाद उसकी वजह यह है कि बच्चे बहुत sensitive होते हैं बहुत susceptible होते हैं सासेप्टिबल का मतलब यह होता है कि बहुत जल्दी अटेक यानि चाहाए extreme heat हो या extreme cold उसके दिमाग पर उसका बहुत जल्दी effect होता है तो इसलिए बच्चे जादे उससे सफरर हो ऐख सबसे हैं एक सवाल की इधर विगत कई वर्सों में हम लोगी मीडिया से जूरे रहे हैं एक वारहों में लगातार ख़बरों में समाचर एक चीज़ हम लोगों ने पाया actland के दरा कि यह विसेशकर ग्रामीन च्चेत्रों और ग्रामीन च्चेत्रों में भी सहरी च्चे बहुत ही अहम है और कुई भी बीमारी क्योकिए बात हो रही है एक्यूट डिजीज की Acute Incephalitis Syndrome है और ये बीमारी चुकि एक्यूट होती है जब हम लोग classification of disease करते हैं बीमारी को माड़ते हैं तो कुछ disease ऐसी है जो acute है कुछ है chronic है acute disease को कई हिस्से में माड़ते है जैसे endemic है, pandemic है तो है क्या कि इसको हम लोग endemic disease कहते हैं बहुत ऐसी बीमारी है चो किसी खास एरिया में होती है किसी खास एरिया, किसी खास locality में ये कोई ज़रूरी नहीं कि उसका effect पुरे शहर में हो या पुरे state में हो, या पुरे country में हो जाए तो होता है क्या है कि ये खास दोर से जैसे आपने बतलाया पूछा तो ये जैसे गिरामी छेतरों में उसकी वज़े ये है कि एक तो ये है कि लाइफ स्टाइल हमारा लाइफ स्टाइल कैसा हो life style हमारा कैसा हो किस environment में हम अपने बच्चे को रखे सबसे पहले तो ये देखे आम तोर से देहाती छेतरों में बच्चे रात में भूके सो जाते है सुबह से शाम तक बच्चे environment में अपना खेलते कुदते हैं और रातों में आम तोर से चाहे वो गरीबी हो या भूकी कमी हो जो भी हो या खाना परोपर अगर उसको नहीं मिल पाया बच्चा अगर खाली पेट में रात में सोता है तो वो भी एक वज़ा होती है दूसरी वज़ा क्या है कि आम तोर से देहातों में बच्चे नंगे बदन खेलते हैं नंगे बदन सो जाते हैं बहुत सारे एक जानकारी के लिए मैं बतला दू कि इसकीन हमारा सेमी पर्मियमूर वेमेरेन का बना हुआ है इसकी खासियत होती है कि जो एसेंसियल एलिमेंट है उसको एब्सार्ब करना जो बेस्ट प्रोड़क्ट है बेकार चीज़े है उसको बाहर निकालना तो होता क्या है कि ये प्रोटेक्शन करता है कि चीज़ से हीट से कूल्ड से बैक्टरियल एजेंट से अब जब बच्चा नंगे बदन होगा तो कई तरह के बैक्टरिय चाहे वो मॉस्किटो बाइट हो या दूसरा इंसेक्ट बाइट हो वो कर सकता है या डायरेक्ट कॉंटेक्ट में भी बैक्टरिया और वाइरस उसके इसकी इनके अंदर आ सकता है और वो अपना सिम्टम उसके लक्चन छोड़ सकता है तो इसलिए सबसे आम तोर से हम लोग देखते हैं कि देहाती छेतर के बच्चे जादे दूसरे मैंने अभी जो बतलाया कि लाइफ स्टाइल उनका सही नहीं चुके कंटामिनेटर फूड खाते हैं जबके इसमें बतलाया गया कि रात में जब भी सुलाया जाए बच्चों को तो कुछ मीठी चीज़ खिला करके सुलाया जाए ताकि उसको हैपोगलेसीमिया नहीं हो दूसरे रात में पानी की मातरा उसको ज्यादे दी जाए इस गर्मी में चुकि हमारे जिसम से अलेक्ट्रोलाइट की कमी होती है सिर्फ वो पसीना जो चलता है तो ये नहीं समझना चाहिए कि उससे सिर्फ पानी निकला बलके उसके सासा सोडियम है पोटाशियम है और भी बहुत सारे कंपोनेंट से जो हमारे बड़ी के अंदर है वो भी बाहर निकल जाते है तो ऐसे बच्चे जब इससे सफरर होंगे तो फॉरेन इस तरह के सिम्टम अपिर होने शुरू हो जाएगे इसलिए बच्चों को एक तो रात में भूखेने सोने देना चाहिए जरूर खिला करके सोलाए फुल कलोथ पहना है फुल कलोथ का मतलब पूरा जिसम ढखा रहे इस तरह का कपड़ा पहनाया जाए कंटामिनेटर फूड ऐसी चीज़े जो कंटामिनेटर हो खास तोर से जंक फूड फास्ट फूड बच्चों को ना खाने दिया जाए अच्छा पानी ताजा पानी पिलाए जाए आम तोर से होता है क्या है कि देहाती चेतरों में जो पानी पिये जाते है अपरलेयर के होते है या कंटामिनेटर कंटेनर में लिये जाते है जिसकी वज़े से इन्फेक्शन जादे तर केरियाउन होता है सर, एक सवाल की, जैसा कि आपने चर्टा के दोरान यह बात आई कि ग्रामीन छित्रों में, तो रहन सहन भी और कैसे हम बच्चों को रखे हैं, तो आखिर आज बिगत कई वर्सों से ग्रामीन छित्रों में लोग परिशान हैं, जागरूकता भी हान चलाया जा रहा है, चिकिस इस पर जिस हिसाफ से रोक थाम होना चाहिए, वो रोक थाम हो नहीं पा रहा है, तो क्या परहेज के द्वारा, चिकिस्ता के द्वारा, जीवन, रहांसन की सहली, आखिर किस परकार इस पर रोक थाम किया जा सकता है? ये जो चमकी बखार जिसकी बाते अभी हो रही थी, इसके जो सबसे पहले तो ये मैंने लक्षन जो बतलाया था, कि इसके अंदर क्या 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 हो सकते है, इसके लक्षन क्या है, तो लक्षन में बात आई थी, कि एक तो इसमें चमकी बखार चुके बच्चे चौक दृटनें लगते हैं, डरनें लगते हैं. साथ ही साथ वो लांग वीपिंग कर NOTi है. यानि जब या दूर बीमारी होती है तो बच्चे मस्तकिल रोते रहते हैं इसे बच्चे काफी वीक हो जाते है, मेंटेली भी वीक हो जाते है, यहां तक भी हर तरह से जह जह चाहे वो पीएस्टी हो पर जह प्रात्मिंग सिखचा के अंदर और यह जो हम लोग स्वास्थ के अंदर और को देखते हैं यह सभी जा करके घर डोर टो डोर एक तो वैक्सिनेशन भी है इसकी रोक थाम के लिये लोग वैक्सिन वगर भी दिलाते हैं अहम चीज़ है कि वो सारी चीज़े हैं जब तक आदमी खुद उसको नहीं करेगा, उस पर अमल नहीं करेगा, उसको नहीं अपनाएगा कि अपने बच्चों को कैसे रखें, साफ सफाई से रखें, पानी जादे पिलाएं, खाली पे नहीं रहने दें, आम तोर से डेम पलेस म नहीं रहने दें, तो जब तक वो आदमी खुद नहीं करता है, तब तक कितनों, किसी तरह का भी अभ्यान चला जाएगा, उससे बचाओ, अगर नहीं होंगे, तब तक ये ठीक नहीं होने वाला है, और इस पर रोक थाम नहीं हो सकता है, ये तो हुई रख्ट साहब शामान इसकी चिकिस्सा संबब है, अगर है तो किस परकार इसके लिए कौन सी दवा कै, क्या प्रयोग होना चाहिए, हमारे होब्यूपैत में, एक्यूट इंसेफलाइटिस की बहुत अच्छी दवाए है, याद रखेंगे कि ये जो एक्यूट इंसेफलाइटिस सिंड्रॉम है, जिसके अदर हम लोग आम तोर से देखते हैं कि हाई राइज आफ टमपरिचर होता है, बखार बहुत जादे होता है, इसमें सर में दर्द होते हैं, बच्चे चौकने लगते हैं, डरने लगते हैं, यहां तके, तो हमियोपैत एकॉर्डिंग टू सिंट्रॉमेटरोजी है, मैं आपको बीच में बतला दू कि जब भी हम लोग किसी बीमारी को देखते हैं, तो सबसे पहले उसके लक्षन को लेखते हैं, लक्षन लेने के बाद, उसके बाद आता है साइन, जिसको हम लोग कहते हैं पैथोलोजिकल इन्वेस्टिगेशन, तो पैथोलोजिकल इन्वे करने के लिए एक तो हम लोग MRI और ब्रेंड कराते हैं उस उसके इलावे बहुत सारे टेस्ट है जैसे इसको हम लोग कहते है cerebral spinal fluid test वो आम तोर से लंबर puncture करके और उसके बाद उसके cell को लेते हैं कि आया इसको acute encephalitis syndrome तो नहीं है फिर उसके बाद तब उसके बाद हम लोग दवा का selection करते हैं लेकिन होमियोपैत में होमियोपैत में according to symptom methodology भी हम लोग दवा का selection और हमारी होमियोपैत डिपेंड करता है कि symptom of the patient and symptom of the medicine हमारे बीमारी का क्या ension है साथ ही साथ हमारी दवा का क्या selection है अगर सही से proprio EV में अगर मरीज का यानी जो भोगी है उसका election ले ली लिया जाए और फिर होमियोपैत दवा सिलेक्ट की जाए तो इसमें होमियोपैत बहुत कारगर दवा है और खास दोर से हमारे होमियोपैत में जैसे बिलाडोना है, एकोनाइट है, आरसेरिकम अल्बम है, रस्टक्स है, जलसीमियम है, गलो नाइन है इस आर थी बेस्ट मेडिसीन फोर एक्यूट इंसेफलाइटी सिंड्रॉम बहुत अच्छी दमाइएं हो में पैट में, लेकिन यह है कि यह डिपेंड करता है सिंड्रॉम के उपर, लक्षण के उपर हम लोगों ने एक थी महसूस किया है लगातार, कि कोई भी किसी परकार की जान लेवा बिमारी हो तो समय रहते अगर हम चेत जाएं या उस लिसा में कारगर पहल करें, स्वेंग जागरूप हों, लोगों को जागरूप करें तो आपकी, आप यहां इस शाहर के, वोसी बिख्याची किस्टक रहे हैं, और समाज सिवा से भी जूरे रहे हैं, लोगों के बीच आना जाना उठना बैटना, एक आपकी गतिवी दी रही है तो आपकी दिस्ट्री में, ग्रामीन छित्रों में, सरकार से कोई सुझाओ देना चाहेंगे कि किस परकार जागरूपता भी या लोगों की बीच चलाया जाना चाहिए हमारे शेहर की या हमारे मुलक की आबादी बहुत जादे हैं, और इसमें सबसे जादे यह हैं, कि जादेतर लोग और सिक्षित हैं, जानकारी की बहुत कमी है और इसमें particular way में ये नहीं कि किसी एक टूली में बलके door to door जिस तरह से आज कल बहुत सारी बीमारियों में वो आम तोर से हम लोग देखते हैं कि पर चीकी सा पधाती कारी जाते हैं और door to door जाकर के लोगों को समझाते हैं ठीक उसी तरह से बहुत सारे उसके प्रोसेस है एक तो ये है कि कौज किया है बीमारी किया है इसके लक्षन किया है और इसमें एक आदमी को क्या करना चाहिए अगर अगर वो समझ में नहीं आता है अगर देखें कि सबसे पहले तो ये बता दिया जाए कि अपने तोर पर वो आदमी क्या कर सकता। उसको हम लों कहता है धी का मैंडीमेंट का मतलब कि अगर कोई बिमारी होती है, अब रात में अचानक हो गया, शाम में हो गया, अब ऐसे हालत है जहां हम कहीं जा सकते पना है, तो ऐसी सुझमें इस तरह की चीज़े दी जाए, ऐसी अगर करें तो इमिडिये डॉक्तर से कंसर्ट करें और हमारे ये जो हमारी स्वास्त केंद्र जो है ये भी जाजा करके लोग को सब्जाए कि किस तरह से रहना है क्या करना है कुछ लोग को भ्रह्म है या गरामीन छेत्रों में असिक्षा गरीवी कई परकार की समस्या है इस कारण लोग जागुरुक नहीं हो पाते हैं चिगिस्तक तक नहीं पहुँश पाते हैं और कई प्रकार के अंद्विस्वास भ्रहम की भी स्थिति बनी रहती है कुछ लोग इसको भ्रहम से अंद्विस्वास से भी जोडते है और कुछ लोग का यहां मानना है कि यह छुआ छुट की बिवारी है आप इसके बारे में क्या काना चाहिए सवाल तो बहुत ही अच्छा है चुकि इसमें जब चमकी बुखार होता है तो बच्चे उसमें ऐसी ऐसी बाते बोलते है कि उसका उसका असर ऐसा लगता है कि कहीं ने कहीं ये किसी और चीज़ से ये जुड़ा हुआ है यहाज यह यह आम तोर से देखने को मिलता है जैसे आम तोर से चिकन पॉक्स वगरा में भी हम लोग और दूसरी बीमारियों में देखते हैं कि लोग डॉक्टर से जा करके कंसल्ट नहीं करते हैं, बलके फूख जाड में लग जाते हैं, जब कि ये बहुत ही फैटल होता है, और ऐसे में अपने बच्चे को या अपने पेशन्ट को लोग खो देते हैं, जब कि ये बाते नहीं है, ये जो बीबारी है, आम तोर से वाइ रखेंगे, चुकि इसको दिमागी बखार भी कहा जाता है, इससे फ्लाइटीस का बतल में, तो उसमें होता क्या है, कि हमारा मस्तिक्स एक जगह नहीं रहता है, आदमी उसको कंसल्टेट नहीं कर सकता है, वो अपने बस में नहीं होता है, जिसकी वज़े बोलता है, वो ऐस वो कोई ये चीज़े फुख जार की नहीं है, बलकि वो डिजीज है, और डिजीज के लिए ज़रूरी है कि वो डॉक्टर से कंसल्ट करें, और परोपर मेडिसीन उसको दिलाया जाए. सर, आपसे आखडी सवाल, कि आपने कहा कि डैम वाले जगह पर गंदगी वाले जगह पर हैं, लेकिन पिछले कई बरसों से लोगों के अंदर धारना बैठ गई है, कि गर्मी अगर बढ़ा, तो इस बीमारी का प्रकोप बढ़ता है, लेकिन जैसे ही बारिस होती है, मौसम या सोता ही इसका प्रकोप समाप फूने लगता है, इसमें कहां तक सचाई है? हर्पी सिंपलेक्स है, या टोगा वाइरस है, या अर्बो वाइरस है, सिर्फ यही नहीं कि सिर्फ वो एक्यूट इंसिफलाइटिस पैदा करता है, बलकि इसके दोरा कई तरह की बीमारिया होती है, कई तरह की वाइरल डिजीज होते हैं, जैसे इस मौसम में आम तोर से स्प्रेड होता है, तो अब है क्या, कि सबसे पहले तो ये करना होगा, कि हमारे लाइफ स्टाइल को सही रखना होगा, लाइफ स्टाइल को सही रखने के लिए, एक तो ये है, कि हम नंगे बदर न रहें, फुल कपड़ा पहने, अपने बच्चों को फुल कपड़ा रखें ڈیم سے نمی سے معاشر سے بچائیں ایکسٹیم ہیٹ سخت گرمی سے چونکہ یہاں گرمی بھی زیادے پڑتی ہے اور ڈیم پی نمی بھی بہت زیادے ہیں میں نے پہلے بھی بتایا کہ کچھ بیماریاں ایسی ہوتی ہیں جو کسی خاص موسم میں ہوتی ہے گرمی میں کچھ موسم ایسا ہے کہ برسات میں یہ جو موسم یہ جو گرمی میں چونکہ مچھر کی پیداوار بہت زیادے ہو جاتی ہے اور اس کی وجہ سے عام طور سے یہ وائرس کو کیری آن کرتا ہے جس کی وجہ سے یہ بیماری ہوتی ہے سخت گرمی ہونے کی وجہ سے ہمارے جسم سے سوائٹنگ بہت زیادے آتا ہے پسینہ بہت زیادے آتا ہے الیکٹرولائٹ کی ہمارے بڑی سے کمی ہوتی ہے اس وائرس کے انفیکشن سے ہمارے بڑی کے اندر ہمارے بچوں کے بڑی کے اندر جو بچے عام طور سے چھوٹے بچے جو پندر سال سے کم عبر کے بچے ہیں ان کو ہائپو گلیسیمیا ہو جاتا ہے شگر لیول کافی ڈاؤن ہوتا ہے جب شگر لیول ڈاؤن ہوگا تو اس سے چمکی ہونے لگتی ہے بچے کنولزن میں چلے جاتے ہیں چھوٹے بچے جو نیو بانڈ بیبی ہیں جو ایک سال کے ہیں چھے مہینے کے ہیں وہ بہت زیادے روتے ہیں ان کی تنڈنسی ہوتی ہے بہت زیادے یہاں تک کہ بچے گردن کو ایٹھ لیتے ہیں یہاں تک کہ بچوں کے آنکھوں کی روشنی تک چلی جاتی ہے وہ کسی کو دیکھ بھی نہیں پاتے ہیں یہاں تک کہ عام طور سے ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ اس تکلیف کی وجہ سے الٹی تک ہو جاتی ہے تو اس کے لیے وہی ہے کہ سب سے پہلے ہم اپنے لائف اسٹائل کو صحیح رکھیں اگر اس بیماری سے نجات چاہتے ہیں تو اور اس پر خاص دھیان دیا جائے اور اگر اس کو کسی کو یہ بیماری ہوتی ہے تو ایمیڈیئٹ چکل سخت سے کنسلٹ کریں اس میں ذرا سا بھی لا پرواہی نہ کریں بچے کو بھوکے نہ سونے دیں بچے کو پانی زیادے سے زیادے ماترہ میں پلائیں اس بات کا خاص دھیان رہے خالی پر بچہ نہ رہے پانی کی ماترہ بڑھائی جائے اگر اس طرح کا ہوتا ہے تو نمک چینی پانی کا گھول یا الیکٹرول ہو یا کوئی بھی گھول ایک اور چیز میں بیچ میں بتا دوں کہ اس میں بتلایا جاتا ہے کہ ترل پدارت زیادے استعمال کیا جائے لیکویڈ ڈائیٹ زیادے سے زیادے دیے جائے ایسے بچے جو کھانے والے ایسے بچے جو نہیں کھانے والے ہیں جو چھوٹے ہیں تین مہینہ چار مہینہ کے ان کو یہ چاہیے کہ ماں کا دودھ سب سے بہتر ہے دودھ کے ذریعہ بچے کو الیکٹرولائٹ ملتا ہے اس لیے چھوٹے بچے کو مارات میں دودھ ضرور دے کر کے تب سلائے اس بات کا خاص خیال لکھا جائے آج ہمارے شاد تھے ڈاکٹر کمر عالم صاحب آپ نے ایس کے سبھی پہلووں پر اس کے لکشن اس کے نیدان پرہیج جاورکتا سبھی پہلووں پر آپ نے بستار سے جانکاری دی اس کے لیے اور یہاں پدھار ہے اس کے لئے آپ کا بہت بہت دھنواز